दोस्तों, आज मेरे पास एक Bag Closer Machine आया है। अब ये मशीन में प्रॉब्लम ये है कि ये पूरा जाम है। अब ये मशीन कहाँ से जाम है वो मुझे भी पता नहीं है, जस्ट अभी मशीन मेरे पास आया है। तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत जानकारी वाला रहेगा। अगर आपका मशीन कभी जाम हो जाता है तो उसे Free करने के लिए आपको कौन सा स्पेयर पार्ट पहले खोलना है, सब कुछ आज डिटेल में बताऊंगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जब भी कोई Bag Closer Machine jam मिलता है, आप व्हील घुमाते हो उसका व्हील घूमता नहीं है, तो सबसे पहले क्या करना है, देखिए ये आगे का फेस कवर है उसे खोल देते हैं। कभी भी आपको कोई Bag Closer Machine jam मिलता है तो सबसे पहले ये सुई का जो सलिया है उसे ही खोल देना है। बहुत सारे मशीनों में यहाँ से ये मशीन जाम हो जाता है, तो सबसे पहले हम ये सुई का जो सलिया है उसे खोल देते हैं। अब ये जो एलन की वाला पेच है वो खुल नहीं रहा है। देखिए ये एलन की पूरी घूम जाती है। ये जो पेच है, देखिए ये जो पेच है उसके अंदर का जो आटा होता है वो ख़राब हो गया है, तो ये पेच खुल नहीं रहा है। अब ये पेच को खोलने के लिए हम क्या करेंगे मैं आपको बताता हूँ। देखिए दोस्तों, जब भी कोई एलन की का पेच ख़राब हो जाता है, आप ये एलन की यूज़ करते हो खुलता नहीं है, तो आप क्या करेंगे, जनरली मैं जो चीज़ करता हूँ वो बता रहा हूँ। मैं एक देसी जुगाड़ का यूज़ करता हूँ। ये है मोमबत्ती और ये माचिस। ये जो पेंच है इसे गर्म करेंगे, जब ये गर्म हो जाएगा तो ये एलन की से हम ट्राई करेंगे तो ये खुल जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ।
देखिए इस तरह से ये पेच है, उसे मैं धीरे धीरे गर्म कर रहा हूँ। इसको हो सकता है तो तीन चार मिनट तक हम गर्म करेंगे तो ये पेच खुल जाएगा। देखिए ये पेच है, एकदम गर्म कर दिया है, एकदम काला हो गया है पेच। हमेशा इसको गर्म करने के बाद थोड़ा ऑयल रख दे। देखिए थोड़ा ऑयल हमने कर दिया है। देखिए हमने ऑयल कर दिया, ये एलन की के पेच को गर्म कर दिया, फिर भी ये पेच अभी भी खुल नहीं रहा है दोस्तों। अभी भी एलन की गोल गोल घूम रही है। तो अब क्या करेंगे, देखिए मार्केट में ऐसी छोटी सी पतली सी ब्लेड मिल जाती है। सबसे पहले ये ब्लेड से यहाँ पे थोड़ा खांच बनाना पड़ेगा हमें। वो कैसे बनाते हैं देखिए, सबसे पहले गरम करेंगे आप तो बहुत इजीली हमें जगह मिल जाएगी। एक बात आपको बता दूं, ये जो पेच है वो ऐसी जगह पे है कि हम ये पकड़ या किसी से इसे खोल नहीं सकते, इसीलिए यहाँ पे मैं थोड़ी जगह बना रहा हूँ। देखिए अब ध्यान से देखिए, यहाँ पे थोड़ी एक खांच जगह बन गई है। देखिए आपको इतनी जगह तो बनानी है कि आप ऐसा कोई डिसमिस हो वो डिसमिस रखे, आप प्रॉपर डिसमिस को रख पाए। देखिए देखिए ये पेच में जो जगह है बीच में, ऐसी जगह मैंने यहाँ पे बनाई है। दोनों साइड नहीं बन सकती, एक साइड बनाई है। अब मैं क्या करूँगा, जहाँ पे जगह बनी है देखिए वहाँ पे ये डिसमिस प्रॉपरली बैठ जाता है। अब ये हथौड़ी निगाह, देखिए मैंने ऐसे पंच किया तो ये होल खुल गया है और घूमने भी लगा है। अब एक बार ये एलन की से ट्राई करते हैं। अगर एलन की अंदर नहीं जाती है तो थोड़ी हथौड़ी से ट्राई करना पड़ेगा। देखिए खुल गया।
देखिए ध्यान से देखिए, इसका अंदर का जो आटा होता है वो कितना ख़राब हो गया है। मेरे एक सब्सक्राइबर है, उन्होंने कल ही मेरे को पूछा था कि अगर एलन की का कोई ऐसा पेच है जिसके अंदर के आटे ख़राब हो जाते हैं तो हम क्या करें। तो मैंने आपको देसी जुगाड़ बता दिया। इसको गर्म कीजिए, उसके बाद थोड़ा ऑयल रखिए और हो सके ऐसा एक खांच बनाइए ताकि आप प्रॉपर पकड़ ले पाए और उससे ये खुल जाएगा। ये मैंने आपको देसी जुगाड़ बताया है, इसके और भी रास्ते होंगे। मैं जिस टेक्निक से ये निकालता हूँ वो मैंने आपको दिखा दी। तो अब दोस्तों ये सुई का जो सलिया है उसे निकाल लेते हैं। सुई का सलिया कैसे निकालेंगे, देखिए ये ऊपर होल दिया गया है, यहाँ पे आपको ये पतली सी एलन की है वो ऐसे लगा देनी है। थोड़ा ऑयल रख दीजिए, धीरे धीरे ये सुई का सलिया है वो बाहर आ रहा है, ऐसे घुमाते रहिए। सुई का सलिया आ गया बाहर। अब हम देखते हैं मशीन फ्री हुआ है कि नहीं। देखिए इसको भी बाहर निकाल लिया। देखिए दोस्तों मशीन फ्री हो गया। मैं आपको बताऊं 99% आपका मशीन अगर कहीं से जैम हो जाता है, आप व्हील घुमाते और नहीं घूमता, सबसे पहले इसे निकाल लेना है। आप ये निकालेंगे तो 99% मशीन आपका फ्री हो ही जाएगा। अब एक, एक और बात बता दूं मैं, हमारे एक सब्सक्राइबर है रघुवीर जी, जो रेगुलर इंस्टाग्राम पे मेरे कांटेक्ट में रहते हैं। उन्होंने एक दो दिन पहले मुझे पूछा था कि Bag Closer Machine में हमें ये सुई का सलिया और देखिए एक यहाँ पे बुश दिया गया, देखिए ये एक बुश, ये दूसरा बुश, ये कब चेंज करने रहते हैं। तो मेरे सभी सब्सक्राइबर को मैं बता दूं, आपको सुई का सलिया कब चेंज करना है अब मैं आपको बता दूं। देखिए ये जो सुई का सलिया है, एक बार ये जाम हो चुका है। अब मैं इसे अच्छी तरह से घिसूंगा और घिस के अगर लगाऊंगा, ज़्यादातर लोग ये पेपर आता है कांच पेपर, इसे घिसते हैं। अब इसे घिस के हम अच्छी तरह से उसके ऊपर जो जंग लगा है वो निकाल देंगे, फिर से लगाते हैं इसको। और लगाने के बाद थोड़े टाइम में आपको लगता है कि मशीन फिर से जैम हो गया है, तो आपको इसे बदल देना है। ये एक टेक्निक मैंने बताई। दूसरी, कई बार क्या होता है दोस्तों, ये सुई जो है वो अंदर ही टूट जाती है। अब अंदर सुई टूट जाएगी, सुई का छोटा सा टुकड़ा टूट जाएगा, तो आप बाहर कैसे निकालोगे? कई बार हम ऐसा करते हैं कि सुई का टुकड़ा अंदर फंस जाता है, तो ये नीडल बार को ऐसे ऐसे करते हैं तो सुई का टुकड़ा बाहर आ जाता है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि सुई का टुकड़ा बहुत जाम हो जाता है अंदर, ऐसे मारते हैं तो भी निकलता नहीं है। तो फिर आपको ये जो नीडल बार है वो नया ही डालना पड़ेगा। देखिए ध्यान से देखिए, ये जो नीडल बार है यहाँ पे आपको ये डेंट दिख रहा है, देखिए ये गड्ढा पड़ गया है। अब ये जो आपको यहाँ पे जो भी गड्ढा दिख रहा है, अब मैं एक बार ये नीडल बार को घिस के लगाऊंगा तो फिर से मशीन जैम हो जाएगा, ये गारंटी है, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी ये गड्ढा हो गया है। नीडल बार नया ही डाल देता हूँ, आपको दिखा देता हूँ नया कैसे डालना है। ये है नया नीडल बार। अब ये कुछ जगह पे जंग लग गया है, बहुत टाइम से पड़ा हुआ है तो इसे जंग लग गया है, वो हम दूर कर देते हैं। देखिए यहाँ पे भी बहुत जंग लग गया है। स्पेयर पार्ट कई बार पड़े रहते हैं और बारिश की वजह से इनमें जंग लग जाता है। हो सके तो स्पेयर पार्ट्स को प्लास्टिक की पन्नी में रखेंगे तो अच्छा है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो सबसे पहले इसका जंग निकाल देते हैं। इसको मैं घिस लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। अभी फिलहाल ऐसी सिचुएशन है कि ये जो बुश है, देखिए ये बुश बाहर नहीं आ रहा है, देखिए दोनों साइड फंस गया है। ये जो नीडल बार है, जंग निकालने के लिए मेरे पास ऑलरेडी एक मशीन है, इससे मैं ये साइड से मशीन का जंग निकाल देता हूँ। देखिए देखिए ये नीडल में जो भी जंग लगा था वो निकल चुका है। देखिए ये दोनों साइड से हमने इसका जंग निकाल दिया। अब थोड़ा ऑयल रख देते हैं, ऑयल रख के इसे घिस देते हैं। देखिए ये उसका बूश बाहर आ गया, ये दूसरा बूश भी बाहर आ गया। अब हमारे बहुत सारे सब्सक्राइबर हर बार पूछते हैं कि हमें मशीन का ये बूश कब चेंज करना है, तो मैं आपको बता दूं, कई बार क्या होता है मशीन ज़्यादा चलता है तो ये अंदर का जो बुश होता है, ये एक और ये दूसरा अंदर, दोनों बुश कंटिन्यू सुई का सलिया ऊपर नीचे होता है तो बुश बुश का होल थोड़ा बड़ा हो जाता है। तब आप जब भी कभी भी आप आपको बुश कब चेंज करना है, जब भी आप ऐसे सुई का सलिया लगाते हैं और ऐसे ऐसे लेफ्ट राइट आप ऐसे ऐसे करेंगे और ये सुई का सलिया ज़्यादा ही प्ले करता है, तब आपको सबसे पहले ये सुई का सलिया चेंज करके देखना है। देखिए एक एक मैं आपको मैं आपको लाइव डेमो दिखाता हूँ। ये नया सलिया है, ये पुराना। देखिए ये पुराना मैंने डाला तो भी कुछ प्ले नहीं है इसमें, बहुत परफेक्टली फिट होता है। ये नया सलिया है, देखिए ये मैंने डाला तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये लेफ्ट राइट कोई प्ले नहीं हो रही है। आपको लगता है कि मशीन में नया सुई का सलिया डालने के बाद बहुत प्ले हो जाती है, तभी आपको अंदर के बूश चेंज करने हैं, अदरवाइज़ आपको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। कई बार ऐसा भी होता है कि अंदर के बूश हम चेंज कर देते हैं तो ये सुई का जो सलिया है उसे जैसे ही डालते हैं मशीन जैम हो जाता है। तो हो सके तो मशीन के ये एक और ये दो, ये बुश कभी चेंज मत कीजिए, आपको चेंज करने की ज़रूरत है नहीं 99%। अब इसे लगा देते हैं हम अंदर, थोड़ा ऑयल कर दीजिए फिर लगा दीजिए।
देखिए सुई का सलिया लगा दिया और लगाने के बाद हमारा मशीन एकदम फ्री है, जैम नहीं है। सुई के सलिए को सबसे पहले एक हाइट पे आप लगा दीजिए और ये स्क्रू है जो एलन की वाला, ये एक बार नया लगा दीजिए। फिर आगे कितनी हाइट पे रखना है वो सब मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ये रहा एलन की का नया स्क्रू। देखिए इसके अंदर के जो आटे हैं वो एकदम प्रॉपर है। एक चीज़ का खास ध्यान रखना है, आपका सुई ऊपर जाता है तो यहाँ पे आपको गैप दिख रहा है, देखिए ऊपर नीचे आता है तो यहाँ पे भी आपको गैप दिख रहा है। ये गैप होगा तभी मशीन फ्री घूमेगा, वरना अगर ये जो पार्ट है वो नीचे या ऊपर टच हो जाएगा तो मशीन आपका जाम हो जाएगा, एक जगह पे अटक जाएगा। थोड़ा ऑयल रख देते हैं, हो सके तो Bag Closer Machine को रोज़ ऑयल कीजिए। अगर मशीन ज़्यादा चलता है डेली का तो ऑयल करना ना भूले। Bag Closer में कौन सा ऑयल डालोगे उस पर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना के रखा है, देखिए ये वीडियो पूरा देखिए। अगर आप कोई गलत ऑयल डालते हो तो आपको पता चल जाएगा। देखिए मशीन में ऑलरेडी लूपर डाला हुआ है। अब मैं आपको दिखा देता हूँ सुई को आपको कितनी हाइट पे रखना है। सबसे पहले ये प्लेट खोल लेता हूँ, फिर आपको सेटिंग दिखाता हूँ। एक और बात का ध्यान रखना है, ये जो कैप है देखिए ये नई कैप है, तो मशीन में हो सके तो देखिए ये पुरानी कैप है, ख़राब हो गई है, नई कैप डाल दीजिए ताकि जब भी सुई बदले तो आपको ज़्यादा मेहनत करनी ना पड़े, तुरंत आपको ये कैप तुरंत खुल जाए। ये सुई लगा देते हैं। सुई का ये पार्ट है, देखिए ये गड्ढे वाला, वो ये व्हील की साइड आएगा, ये याद रखिएगा।
सुई का सलिया नया होगा तो शायद आप अपने हाथ से सुई डालेंगे तो नहीं जाएगी, तो पकड़ का यूज़ कीजिए और सुई को अंदर अंदर पुश कीजिए तो हो जाएगा। देखिए मैंने सुई का होल एकदम सामने प्रॉपर सेट कर दिया है। अब इसे टाइट कर देते हैं। अभी ज़्यादा टाइट नहीं करना है। अभी सुई का सलिया बहुत ऊपर है। सुई का सलिया बहुत ऊपर है कैसे पता चलता है? देखिए इसका होल ऑलरेडी बहुत ऊपर आ रहा है, तो हमें थोड़ा नीचा करना पड़ेगा क्योंकि सुई और ऊपर का सेटिंग अभी तक हुआ नहीं है। हमेशा ध्यान रखिए, आपका ये एलन की का पेज क्यों ख़राब होता है मैं बता दूं। एलन की जो होती है वो कई बार धीरे धीरे ख़राब हो जाती है। देखिए तो अगर आपको लगता है एलन की ख़राब हो गई है तो उसे चेंज कर दीजिए, वरना बार बार आपका ये जो पेच है वो ख़राब हो जाएगा। और फिर सुई के सलिए को थोड़ा नीचे करते हैं। सुई का प्रॉपर सेटिंग करने के बाद मैं आपको नज़दीक से दिखाता हूँ कि एक प्रॉपर सेटिंग किसे बोलते हैं। सुई का सलिया जब भी नीचे करे एक बात का हमेशा ध्यान रखिए। देखिए ये जो होल दिख रहा है, ये होल ज़्यादा अंदर चला जाएगा तो आपका धागा टूट जाएगा, क्योंकि धागा इस होल में से जाता है। अगर ये होल ज़्यादा अंदर चला जाएगा तो तुरंत आपका धागा टूट जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। देखिए ये होल पूरा आपको दिख रहा है, अंदर नहीं चला गया है। देखिए दोस्तों इस पॉइंट पे ध्यान से देखिए। देखिए सुई जो है वो लूपर जो है वो सुई के गड्ढे में से जा रही है। देखिए ये सुई के गड्ढे में से गई और जब वापिस आ रही है, देखिए जब वापिस आ रही है तो सुई के गड्ढे में से ही वापिस आ रही है। देखिए ये गई, सुई के गड्ढे में से गई और देखिए वापस आते टाइम सुई के गड्ढे में से वापस आ रही है। देखिए सुई थोड़ा जंप ले रही है, जंप यानी सुई थोड़ा लूपर को टच हो रही है, ये होना ज़रूरी है। अगर लूपर को टच होगी तो ही प्रॉपर सिलाई मिलेगी, थोड़ी टच होना ज़रूरी है। ये गड्ढे में से गई और गड्ढे में से वापस आई, इसे बोलते हैं प्रॉपर लूपर और सुई का सेटिंग। अगर आपके मशीन में सुई और लूपर का सेटिंग ऐसा प्रॉपर नहीं है तो आपको सेटिंग करना है केम में से। केम क्या होता है, देखिए इसे केम बोलते हैं, वाइट व्हील। इसका सेटिंग कैसे करोगे, ये रहा वीडियो, केम सेटिंग और नया केम कैसे डालना, दोनों वीडियो अवेलेबल है। उसके अलावा अगर आपका केम सेटिंग ओके है लेकिन लूपर और सुई का सेटिंग कैसे करना आपको पता नहीं है तो इसका भी मैंने डेडिकेटेड वीडियो बना के रखा है। देखिए ये रहा, हर प्रकार की वीडियो बना के रखा है आपकी फैसिलिटी के लिए। तो जाइए और वीडियो देखिए और लाइक कीजिए हमारी वीडियो को अगर अच्छे लगते हैं तो। तो ये मैंने सेटिंग कर दिया सुई और लूपर का। एक और बात बता दूं, कभी भी मशीन को सर्विस करे या कुछ भी रिपेयरिंग करे तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको ग्रीस दिख रहा है। जितना ज़्यादा ग्रीस होगा उतना मशीन स्मूथ, उतना मशीन लंबे टाइम तक स्मूथ रहेगा और आवाज़ कम करेगा। तो जब भी मशीन को रिपेयर करे या मशीन का ये पार्ट खोले, आपको लगता है कि अंदर ये ग्रीस है वो कम हो गया है, तो फिर इसे डाल दीजिए। कोई भी कंपनी का ग्रीस हो उसे ऐसे ऐसे मशीन में हर जगह फैला दीजिए। ज़्यादा ज़्यादातर मशीन की जो शाफ्टिंग है, देखिए ये मशीन की शाफ्टिंग है, वहाँ पे तो ज़रूर लगाइए। देखिए ये सब जगह हमने ग्रीस लगा दिया। अब इसको फिट कर देता हूँ और आपको फाइनल इसकी रिजल्ट कैसा है वो दिखा देता हूँ। तो दोस्तों मशीन में धागा डाल दिया है, मशीन में सब कुछ सेटअप कर दिया है। अब आपको मैं ट्रायल करके दिखाता हूँ। एक बात बता दूँ, आप मेरे चैनल पे Bag Closer Machine के सभी वीडियो एक साथ देखना चाहते हैं तो देखिए ये रहा प्लेलिस्ट। आप प्लेलिस्ट में जाइए, आपको सभी वीडियो सीक्वेंस में मिल जाएंगे, तो आपको कोई वीडियो अलग से ढूंढना नहीं पड़ेगा। प्लेलिस्ट में चेक कर लीजिए, आपको सब वीडियो मिल जाएंगे। चलिए अब मैं ट्रायल लेके दिखाता हूँ। ये मशीन जो है वो जीन्स पे चलता है, तो मैं उसे भी आपको ट्रायल लेके दिखाता हूँ।
देखिए ये है इस मशीन की सिलाई और लास्ट में लॉक भी लग रहा है। दोस्तों फिर से एक बार आपको सिलाई करके दिखा देता हूँ। देखिए ये सिलाई और ये पीछे का लॉक। देखिए ये है मशीन की प्रॉपर सिलाई और ये है लास्ट में लगता हुआ लॉक। तो ये था वीडियो। अगर आपका Bag Closer Machine jam हो जाता है तो उसकी Free कैसे करना है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, अब भी वीडियो को लाइक कर दीजिए। हमें जितनी ज़्यादा लाइक मिलती है उतना हमें ऐसे वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता है। अगर वीडियो के रिगार्डिंग कुछ सवाल रहते हैं तो कमेंट में पूछ लीजिए, आपको उस, उसका मैं, उसका आपको मैं रिप्लाई कर दूंगा। हो सके तो इंस्टाग्राम पे पूछिए सवाल, जल्दी आपको रिप्लाई मिल जाएगा। तब तक के लिए मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.